नमस्कार बहुत स्वागत है आपका हमारे आसपास ऐसे बहुत सारे पौधे हैं जो हमारे भागे को बदल सकते हैं बस उसका सही तरीके से इस्तिमाल करना चाहिए तो आज हम जिस पौधे की बात करेंगे उसका नाम है अतीपला यह आपके घर के आसपास यह रोड साइट कही भी आपने देखा होगा इस तरह का पौधा इसमें एक सुनहरे के रंग का पूस पाता है और इसका जो भल होता है न उसका बस यह समझे लिए आकार ही आपको कहीं भी बरबसी आकरसित कर लेगा तो इस पौधे का नाम अतिवला है जैसे कि नाम से आप जानते हैं अतिवला का उड़ जाएं या फिर कुछ सारे रिक परिसानियों के कारण बहुत परिसान रहते हैं तो ऐसे में इस पौधे के चमतकारिक लाब आपको हर मुस्किल से बाहर निकाल देगा क्योंकि आयूर्वेज में इस जरी बूटी का बहुत महत्तों बताया गया है तो यह मौनली पौ पौधा होने के साथ तंत्र मंत्र नकात्मक उर्जाओं को समाप्त करने वाला धन को आकर्सित करने वाला पौधा है इस पौधा के बहुत सारे गुन है माना जाता है कि इस पौधे के जड़ का प्रियोग आपके बहुत सारी सारीरिक मुस्किलों को समाप्त कर देता है तो इस पौधे के बारे में हमारे तंत्र सास्त में बहुत सारे प्रयोग बताये गये हैं, आयरुवेद में भी बहुत सारे इसके प्रयोग हैं, तो चलिए आज हम आयरुवेद सिद्ध और युनानी चिकित्सा पदती के अनुसार आज हम आपको कुछ महा प्रयोग बताएंगे, कुछ ऐसी बाते बताएंगे जो सुनकर आपको लगेगा कि हाँ ये ग्यान हमको पहले ही प्राप्त होना था तो अब से इस पौधे को आपको फेगना नहीं है बलकि कहीं भी दिख जाए तो इसका फायदा आपको जरूर उठाना है देखिए सबसे पहली बात तो इस पौधे इससे क्या होता है न पौधे के गुन बढ़ जाते हैं पौधे भी आपको अपना सर्वस निशावर कर देतें जैसा कि हमारे धर में आप किसी निमंतरन देने जाते हैं वह बहुत खुश होते हैं उसी तरह अगर आप पौधे को निमंतरन देंगे तो खुशी पुरूवक आपकी हर कस्ट को हर लेंगे तो इस पौधे का पत्ता जड़ और इसका फल हर किसी में गुल है तो आप निमंतरन कैसे देंगे देखिए वैसे तो अगर आपके पास समय नहीं आते जाते कहीं दीख जाए तो आपके पास पानी का बोटल रहता है थोड़ा सा पानी जड़ में कि मुश्किले हैं तो आप बोलिए कि आप कल लेने आएंगे और आज आप उनको निमंतरन देने आये हैं फिर अपनी परिसानी बताईए अपना नाम बताईए अपना जगा का नाम बताईए कि आप कहां से आये हैं आपका नाम क्या है अपना परिचे दीजिए और कहिए कि संतान नहीं हो रहा धनकी प्राप्ति चाहिये घर में तब्र मंत्र करिया है उससे मुक्ति चाहिए तो यह बोलिए उन गया हैं आपको उसी दिन समय नहीं है सनी वार की दीन आपसी दीन भी ला सकते परणाम करके बोलिए कि चलिए आप मेरे साथ हम आपको ले जाने आए हैं फिर उस पौधे का जड़ को थोड़ा सा आप उखाड कर तोड़ कर ले आए जरूरी नहीं है कि पूरा पधा उखाडा जाए आप मिटी हटाएंगे तो जड़ उपर में ही रहता है थोड़ा सा जड़ तोड़ कर ले आना है तो सबसे पहले हम आपको पंते का महाअअग बदा देते हैं दिखिए इसकी जड़ दोनों का ही प्रयोग होता है तो पहला प्रयोग यह है कि तीन पंते के मुश्किल है आपके जीवन में तो अब इन प्त्यों को अपने धनस्तान पर किसी भारी वस्तू से दबाकर- काम न करे कि धन इसतीर हो जा है एक मेने के बाद इसको गहीं भी रख सकते हैं आप अगर घर में धर्थानस्थान पर नहीं प्रस रखते हैं यह कुछ पैसे रखते हैं वहां पर भी रख सकते हैं और किसी भारी वस्तु से दबा दीजिएगा इस पत्ते को एक मैने के बाद उसे उठा कर मिट्टी में दबा दे एक मैने में आपको असर आजाएगा आप देखिएगा धन का खर्चा कम हो गया है और जो परण को लाने के बाद बस आपको निमंतरन वैसे ही देना है लाने के बाद इसको कि देखिए हमने आपको पहले भी आकरे के पूजा करें और तीन दीन के बाद इस जर को कूट कर जो महिला प्रेग्निंट होना चाहती है वह थोड़ा-थोड़ा करके प्रियोग कर सकती है यह एसे भी थोड़ा सा सहत के साथ चाठ सकती है थोड़ा-थोड़ा जादा नहीं एक चुटकी से भी कम बस नियम करना है क्योंकि इसके फल बहुत है अब देखिए इसका स्वास्त की समस्या में भी इसका प्रियोग होता है तो उसके पहले एक और बात अगर आपने हमारा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजेगा और वीडियो पुसंद आए तब लाइक की किजिएगा कमेंड कीजिएगा तो हमने कहा जैसे कि स्वास्त के लिए भी बहुत गुनकारी है अतिवला के पत्तों को पानी में उबाल कर अगर काढ़ा बना कर ताल का गुर्ण मिलाकर इसको पीए तो बाबासीर में रहत मिलती है यानि कि जो दस्त होने में दिकत होती है अब कई बार क्या होता है न पेट में दर्द होता है ऐसे में अतिवला के साथ आप सोट मिलाकर दूद के साथ पीए तो पेट दर्द में भी आराम मिलता है हलांकि कोई भी आयरुवेदिक प्रयोग किसी बैद के ही सला से करना चाहिए इस बात का धियान रखिएगा लेकिन यह इसके गुन है हम आपको गुन मताना जाते हैं सरीर को बलसाली बनाता है फौला जैसा कठोर बना देता है इस पौधे के इस्तिमाल करने से अगर कमजोरी ज्यादा है सरीर में खाया पिया नहीं लग रहा तब अतिवला की वीजों को पका कर खाने से सरीर में ताकत यूरीन की मुस्किलों को भी समाप्त करता है काढ़ा बनाकर इसके पीने से और अगर बार बार पिसाब आने की समस्या है तो जड़ की छाल को पौडर यदि चीनी के साथ लें बार बार पिसाब आने की समस्या समाप्त जाती है कई बार मसूरे में थोरा सा दिक्कत आ जाती मसूरों में तब आप पत्तों का कढ़ा बनाकर 3-4 दिन कुल्ला करेंगे तो मसूरों की जो समस्या है वो भी समाप्त हो जाती है अतीवला जादा तर गुर्दे की परिशानियों को समाप्त करता है गठिया जो जुएंट पेन होता है उसको समाप्त करता है और साथ ही दस्त में भी लाप करता है यहां तक की मिर्गी के दोरे में भी लाप देता है अगर इसकीन की परिशानी है तो भी यह ठीक करता है एंट प्रजनन प्रणाली के लिए भी अतिवला का जैसे आपको बता है लाब होता है और यहां तकी रोग प्रतिरोधक छमता भी बढ़ाता है संक्रबन से भी आपको बचाता है यह अतिवला का पौधा देखिए इसका पेस्ट बनाने के लिए पत्ती बीच को पानी में से कुचला अगर आप सारी बते के लिए अगर आपको जानकारी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हरहर महादेब जरू लिखिएगा धनीबाद हम फिर मिलेंगे कि यहां बहुत प्रश्ट है, करद्या भी बढ़ गया, तकलिफें भी बढ़ गई, बहुत दुख भी बढ़ रहा है, कहीं अरिवार सही नहीं चल रहा है, तो प्रयास करते रहा करूं